गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? बच्चों, आज के काम में हमें करनी है एक मज़ेदार गतिविधि यानी कि एक्टिविटी। सबसे पहले ऊपर है directorate of education GNCT of Delhi, दिनांक उनतीस नौ दो हज़ार बीस, कार्य पत्रक यानी कि Worksheet है हमारी चौहत्तर, सेवेंटी फोर के जी से सेकंड क्लास के लिए। बच्चे का नाम, कक्षा व भाग, अध्यापक स्लैश अध्यापिका, अपने टीचर का नाम। कदम कदम मिलाए चल। बच्चों, इस एक्टिविटी में सबसे पहले आपको क्या करना है, एक रस्सी लीजिए। आप रस्सी बनाने के लिए कोई दुपट्टा या पुराना कपड़ा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इन गतिविधियों में माता-पिता भी शामिल होंगे तो ज़्यादा मज़ा आएगा। तो बच्चों, आज की जो एक्टिविटी है उसमें आपको अपने माता-पिता के साथ मिलकर काम करना है। सबसे पहले आपको एक रस्सी लेनी है। रस्सी नहीं है घर पर तो कोई दुपट्टा या पुराना कपड़ा भी ले सकते हैं। इस तरह देखते हैं आपको क्या करना है। गतिविधि है, पहली गतिविधि है, रस्सी को ज़मीन पर बिल्कुल सीधा फैला दीजिए। इस तरह रस्सी को आप बिल्कुल सीधा फैला देंगे। इस पर एक एक कदम रखकर चलकर देखिए, आपका पैर रस्सी से दूर नहीं हटना चाहिए। आया ना मज़ा? मतलब आप अब इस रस्सी के ऊपर चलेंगे और इस तरह चलेंगे कि आपका पैर रस्सी से दूर नहीं हटना चाहिए। और रस्सी पर चलते चलते गिनती भी कीजिए कि कितने कदम रस्सी पर सही से रख पाए। तो जितने कदम रस्सी पे सही से रख पाए वो भी आपको बताने हैं। जैसे कि एक, दो, तीन गिनते हुए आप चलेंगे रस्सी पर और जितने कदम आपने रस्सी पर रखे वो आप बताएंगे। उसके बाद दूसरी गतिविधि है, अब उसी रस्सी को टेढ़ा मेढ़ा करके फैला दीजिए। अब इस पर चलिए, लेकिन कोशिश यही कीजिए कि आपका पैर रस्सी से नीचे ना उतरे। टेढ़ी मेढ़ी रस्सी पर चलते हुए गिनती कीजिए, आप कितने कदम ठीक से रस्सी के ऊपर चल पाए। देखिए, उस रस्सी को आपने अब टेढ़ा मेढ़ा लगा दिया। पहले तो सीधी लगाई थी, अब टेढ़ा मेढ़ा लगाया, लेकिन वैसे ही आपको इस रस्सी के ऊपर चलना है और कोशिश करनी है कि एक आपके कदम रस्सी से अलग ना हो और गिनना है कि कितने कदम आपने रस्सी पर रखे, यानी कि जो कदम रस्सी के से अलग होकर रखा जाएगा, यानी कि गलती से ज़मीन पर चला जाएगा, वो आप काउंट नहीं करेंगे। यह खेल अपने माता-पिता के साथ भी खेलें। फिर सभी के कदम कॉपी में इस तरह नोट कीजिए। कक्षा पहली एक और दो के बच्चे करेंगे। पापा के कितने कदम रस्सी पर ही थे, यहाँ लिखेंगे। मम्मी के कितने कदम रस्सी पर ही थे और आपके कितने कदम रस्सी पर ही थे, इसको आप लिख लेंगे। तो है ना super fun times with family.
उसके बाद बच्चों तीसरी गतिविधि है, माता पिता की मदद से ज़मीन पर टेढ़ा मेढ़ा रास्ता बनाइए। आप चौक या दो चार कपड़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको उस बने हुए रास्ते के अंदर ही चलना है। बच्चों, बने हुए रास्ते के अंदर चलने की कोशिश कीजिए और अगर पैर बाहर तो आप आउट। चलते हुए अपने कदम गिनना मत भूलना। तो बच्चों, इस तरह आप चौक से रास्ता बना सकते हो। देखो, ये जो बीच की जगह है, इस पर आप चलोगे। अगर आपके घर में चौक नहीं है तो फिर आप दो कपड़ों का इस्तेमाल कर सकते हो। देखो कैसे इस तरह आप कपड़ों को लगा सकते हो, दो चार कपड़ों को। पहले ये आउटलाइन के लिए ऐसे कपड़े, फिर बाहर का, और उनमें के बीच में जगह होगी जिस पे आपको चलना होगा। अगर गलती से लाइन मतलब कपड़े पे पैर रखा या उसके बाहर पैर गया तो आप आउट हो जाओगे और उतने कदम गिनने हैं जितने आपने कपड़े, ये जो जगह है ना बीच की, इसमें चले और कितने भी कदम चले वो भी गिनने हैं। और ये गेम खेलते हुए आप अपने आप की वीडियो शूट करके भी भेज सकते हो मतलब वीडियो रिकॉर्ड करके भेज सकते हैं आज की एक्टिविटी करते हुए। कोई भी समस्या हो अपने टीचर को ज़रूर बताएँ। तो बच्चों, तब तक के लिए वॉश योर हैंड्स, जब भी बाहर जाएँगे बाहर अपने हाथ ज़रूर धोने हैं। बाहर से आने के बाद wear your mask, eat healthy living, यानी कि हरी भरी सब्जियाँ खानी हैं और हेल्दी फ़ूड खाना है। स्टे कूल, यानी कि गुस्सा नहीं करना है। हैव अ गुड डे बच्चों, टेक केयर, बाय।